नमस्कार, खबर समय जगत में आपका स्वागत है, मैं हर्षता जोरी, आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों सिहोर सिहोर जिले के आश्टा में तीन तलाप का पहला मामला सामने आया है, जिसमें ससुर पर असलील हरकतों के गंभीर आरोप लगाए है, आश्टा निवासी पीडित ने जन सुनवाई में सिहोर कलेक्टर से गोहर लगाई है, पीडिता बीस वर्षी है, यूबती निवासी के ला पीडिता ने अपने ससुर रफीक पर गंभीर आरोप लगाती हुए कहा कि मेरे ससुर जाड़ा फुकी करते हैं, इस बहाने मेरे प्राइविट अंगो से दबाना हाथ फेर कर अश्टील हरकते करता था और गंदी गंदी बाते करता था, पती ने दिया तीन तलाप, वहीं प साथ मेरे पती में कुरुड़ा का बहवार किया है, पती का नाम दानिश खान है, शुसर का नाम रफीर मुहमद है, उन्होंने मुझे इतना सताया है, तीन तलाप दे दिया है मुझे, और आश्टे में आके मुझे से बत्तमीजी करीब होज़जादा मेरे घरवालों के सामन जित करता हैं, कहिए उन्होंने बहुत अश्णी ल्टाई करीए मेरे साथ, ससूर का नाम मुहमध रफीक है, बेटी-बेटी के उन्होंने पता नहीं क्या किया है मेरे साथ, पटि ते आधिध कह एकिए? होपाल में रहते हैं जहांकिराबाद में, तलाप किस तर दे सी गहा मेरे साथ थे वह में चाचु भी थे फे डादी भी थे सब कह सामने मुझे बोलके गाए वाली गलोज करकर गाए उसके बाद इसके बाद दस तारीक को फिर से आये मुझे के धायस की मांग भुस जादा करते थे मैरे साथ के तहीस देउ दरहे तो दाहिस की वज़ा से उन्हों समय जगत की लिए सिहोड से सती सेन् तिरिकोड For latest news, subscribe to your channel and press the bell icon.